हेलो फ्रेंड, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कान्हा जी की ड्रेस। तो जिसके लिए हमने ये कपड़ा लिया है ग्यारह इंच और इधर से लिया है हमने साढ़े पाँच इंच, ठीक है? तो यहाँ पर फाइव एंड हाफ़ इंच और इधर से इलेवन इंच। तो एक बार हमने फोल्ड कर लिया है पूरे कपड़े को, बीच से कट कर लेंगे। तो ये हम पाँच से छः नंबर जी के कान्हा के लिए बना रहे हैं। तो एक तरफ़ से इस तरीके से कॉर्नर को फोल्ड करेंगे और इनमें कर लिया है इसको हमने, जैसे हम धोती सलवार कट करते हैं तो ये धोती वाली ड्रेस ही है कान्हा जी की। तो अब यहाँ से देखिए हमें एक इंच पर मार्क करना है, इस तरीके से शेप डालनी है एक इंच पर, और एक इंच पर ही हमें इधर से डालनी है, ठीक है। दोनों तरफ़ से हमने एक एक इंच पर मार्क किया है। तो यहाँ से हमने इसी तरीके से शेप डाल लेनी है, कॉर्नरों को गोलाई देंगे, ठीक है। यहाँ से इस तरीके से शेप डाल लिया है। सेम इसी तरीके से हमें इसे कट करना है जैसे हमने इसमें शेप डाली है। दोनों तरफ़ से इसी तरीके से कट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने दोनों तरफ़ से कट कर लिया है। तो एक कॉर्नर पे हमें छोटा सा कट लगाना है जो हमारा ऊपर वाला हिस्सा रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक कॉर्नर पे हमने मार्क कर लिया है। ये नीचे की साइड है, ये ऊपर की साइड है। तो नीचे की साइड पे हमें किनारी लगानी है। तो यहाँ पर हमने एक किनारी ली है, इस कपड़े को इस तरीके से सीधा रखेंगे। तो यहाँ पर नीचे की तरफ़ से फोल्ड किया और ऐसे ही डबल फोल्ड करके हमें इसके ऊपर किनारी लगानी है। तो ये पाइपिंग हम पूरे में लगाएँगे और सेम तरीके से दूसरी साइड में भी लगानी है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएँ ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। और जिन्होंने हमारे चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब कर रखा है उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो सेम तरीके से हमें दूसरे पार्ट को भी बनाना है, इसमें पूरे में इस पाइपिंग को लगा लेना है। तो देखिए यहाँ पर हमने इसे लगा लिया है, एक्स्ट्रा पाइपिंग को कट कर लेंगे। तो इसी तरीके से यहाँ पर लगा लेंगे। तो देखिए दोनों को हमने सेम तरीके से लगा लिया और इसमें हमें प्लेटें डालनी है। तो इस तरीके से छोटी छोटी चुन्नटें लेंगे और चुन्नटों का जो डायरेक्शन है वो हम बीच के वाले हिस्से की तरफ़ कर रहे हैं, जिधर हमारा कट है। तो यहाँ कट आ चुका है और कट से हमें प्लेटों का डायरेक्शन चेंज करना है। तो दोनों तरफ़ से जो हमारी प्लेटों का डायरेक्शन है वो बीच की साइड होना चाहिए।
और जिस तरीके से हमने ये वाली प्लेट लगाई है, सेम तरीके से दूसरे वाली प्लेटों को भी लगा लेंगे। तो देखिए इस तरीके से इसको हमने कंप्लीट कर लिया है। दोनों को हमने सेम तरीके से कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पर हमें दो इंच पर जॉइंट करना है। तो हल्का सा एक दूसरे के ऊपर रखेंगे इसको और दो इंच का जॉइंट कर देंगे यहाँ से। तो यहाँ पर देखिए दो इंच हमने जॉइंट कर लिया है। अब यहाँ से देखिए कमर को नाप लेंगे तो हमारी साढ़े छः इंच आ रही है। उतनी ही हमें पट्टी लेनी है। यहाँ पर डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी ली है और जितनी भी आपकी कमर है उसी हिसाब से पट्टी ले लें। तो हाफ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे जो थोड़ी सी सिलाई में फोल्ड करेंगे। इस तरीके से हल्की सी फोल्ड करके तब लगानी है। तो अभी हम उल्टे कपड़े की तरफ़ रख के एक सिलाई लगाएँगे, फिर ये सीधे कपड़े की तरफ़ पलटेंगे। तो अब इसे देखिए इस तरीके से इस कपड़े को अंदर की तरफ़ दबाएँगे और एक बार फोल्ड करेंगे, दूसरी बार फोल्ड करेंगे और इस पूरे को इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर हमने इसको सिल लिया है। यहाँ से एक इंच छोड़ेंगे इस तरीके से और इसके बाद एक इंच पे मार्क करेंगे जो हम जॉइंट करेंगे, क्योंकि हमने फ्रंट की तरफ़ एक दो इंच सिलाए तो ऊपर से इसे एक इंच छोड़ के तब हमें दो इंच पर ही रखना है। तो यहाँ पर एक इंच सिल लेंगे। एक इंच ऊपर की तरफ़ हमने खुला छोड़ दिया है। तो देखिए यहाँ पर इसको जॉइंट कर लिया है। तो देखिए यहाँ से सीधी साइड होगी और इसे यहाँ नीचे से भी हमें थोड़ा सा जॉइंट करना है। तो यहाँ से एक इंच इधर और एक इंच इधर, दोनों तरफ़ एक एक इंच लेना है हमें। इसको बिल्कुल बराबर करते हुए तब सिलाई लगानी है। इसको बिल्कुल पक्का करके सिलाई को लगाना है ताकि ये बार बार उधड़े ना।
तो यहाँ पर देखिए हमने जॉइंट कर लिया, ये पीछे की साइड से खुला हुआ है। अब इसके लिए ऊपर का टॉप पीस बनाएँगे। तो यहाँ पर देखिए डेढ़ इंच की हमने एक पट्टी ली है और यहाँ पर हमने चौदह इंच लिया है इसको। तो इसमें भी हमें जैसे नीचे हमने किनारी लगाई है, उसी तरीके से इसके ऊपर भी लगानी है। तो ये दोनों तरफ़ हम किनारी लगाएँगे। यहाँ से एक्स्ट्रा को कट करेंगे और दूसरी तरफ़ लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए पूरे में हमने इसको लगा लिया है। अब इसे बीच सेंटर से कट करना है। तो एक बार इसे हमने बीच सेंटर से कट कर लिया, इसको सीधा रखेंगे और यहाँ से हमें ढाई इंच पर जॉइंट करना है। दो से ढाई इंच पर करें तो हल्का सा एक दूसरे के ऊपर रखेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। अब इसको इसके साथ अटैच करना है। तो देखिए यहाँ पर बिल्कुल बीच सेंटर में रखना है। जो व्हाइट किनारी आई हुई है वो व्हाइट के ऊपर ही आनी चाहिए। तो इस तरीके से मार्क कर लेंगे ताकि इधर उधर ना खिसके और इसमें अच्छे से इसे जॉइंट कर देंगे। तो इसे यहाँ पर हमने जॉइंट कर लिया है और इसके कॉर्नर को थोड़ा सा फोल्ड कर लेंगे। इस तरीके से आएगा तो दोनों को फोल्ड करना है। आप चाहे तो यहाँ पर आई हुक लगा सकते हैं, हम इसे चिपकाने के लिए लगा लेंगे। तो बराबर के दो पीस कट करेंगे और लगाएँगे। तो इसके एक हिस्से को हमें ऊपर वाले पीस में लगाना है, एक हिस्से को नीचे वाले पीस में लगाना है।
एक को यहाँ पर लगा देंगे। इसी तरीके से हमें दूसरे में भी लगा लेना है। जो दूसरी स्ट्रिप है, इस स्ट्रिप में भी हम इसे लगाएँगे। देखिए, यहाँ पर हमने दोनों में लगा ली है इस तरीके से तो हमारी ड्रेस बनके कंप्लीट हो चुकी है। ये किस तरीके से बनाई है हमने आपको बता दिया है। इसका लुक बहुत ही प्यारा आया है। आखिर तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू.